Hello guys, V G unboxing में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूं एक बैग जो कि मैंने अपने पर्सनल laptop के लिए मंगाया है। ऐसे तो ये बैग एक बैकपैक है जो कि आप लेके इधर उधर जा सकते हैं, बट इसके अंदर एक laptop का सेक्शन था और मेरे को ट्रैवल भी करना होता है, इसीलिए मैंने उस पर्पस से इसको मंगाया है। और ये मैंने FLIPKART से मंगाया है, जैसा कि आप देख सकते हैं FLIPKART से मैंने मंगाया है। और ये मेरे को पड़ा है आ, ये मेरे को पड़ा है ऑलमोस्ट सिक्स सिक्स हंड्रेड का ऑलमोस्ट पड़ गया था मेरे को। आ, इसके ऊपर रेट नहीं लिखा है, रेट इसके अंदर जो बिल होगी उसके अंदर होगा। तो चलिए गाइस, इसको मैं खोल के दिखाता हूँ, इसको अनबॉक्स करते हैं। सो गाइस, ये है हमारा बैग जो कि हमने अनबॉक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये हमने PUMA कंपनी का मंगाया है और ये है इसकी पॉलीथिन और इस पर क्या लिखा हुआ है आप देख सकते हैं, मेड इन इंडिया लिखा हुआ है यहाँ पे ब्लैक कलर से। और इसको मैं खोल के दिखाता हूँ एक बार। तो मैं इसको अभी आपको खोल के दिखाता हूँ और देख के बाहर से तो लग रहा है गाइस कि बैग की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और मैं यहाँ की टेप निकाल लेता हूँ और इसको मैं इसमें से बाहर निकाल लेता हूँ। इसको हम करते हैं साइड और आप गाइस देख सकते हैं कि ये है हमारा बैग। यहाँ पे आप PUMA की ब्रांडिंग देख सकते हैं और ये एक मीडियम साइज बैग है। और यहाँ पे पीछे की तरफ अगर आप देखें तो ये है इसके स्लीव्स और यहाँ पे है इसका टैग PUMA का, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे इसकी रेट है एम आर पी जो कि है ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये। सो ये है इसका साइज आप देख सकते हैं, यहाँ पे इकतीस सेंटीमीटर इसकी लेंथ है, इक्कीस सेंटीमीटर वाइड है और हाइट इसकी छियालीस सेंटीमीटर की है। PUMA ब्लैक कलर है और स्टाइल है Puma Pioneer backpack second. So guys, ये और मैन्युफैक्चर हुआ है अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, तो फिलहाल में ही ये मैन्युफैक्चर हुआ है। तो गाइज ये है हमारा बैग और इसकी क्वालिटी की बात करें हम तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है आ, क्योंकि इसके ऊपर इन्होंने अच्छा खासा एक क्लोथ यूज़ किया है जो कि काफ़ी ड्यूरेबल होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक बॉटल रखने की जगह है, ये आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी है। यहाँ पे आप कोई भी बॉटल या आपके आइटम से रिलेटेड कोई भी चीज़ आप रख सकते हैं। और अब मैं इसको आपको खोल के दिखाता हूँ। तो इसमें और टोटल आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक चेन लगी है, एक यहाँ पे चेन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चेन है और एक यहाँ पे चेन है। तो गाइस इसमें टोटल तीन आपको सेक्शंस मिल जाते हैं। पहले हम इस सेक्शन को खोल के देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी खासी जगह है। यहाँ पे आप अपना laptop का चार्जर या फिर आप कोई भी स्टेशनरी का आइटम यहाँ पे आराम से रख सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी जगह है, आप देख सकते हैं। और अंदर भी अच्छा खासा है कि इन्होंने कपड़ा यूज़ किया है जो जनरल बैग्स में यूज़ होता है। और यहाँ पे एक और सेक्शन है, मैं इसको भी खोल के दिखाता हूँ आपको।
तो गाइस ये है एक नॉर्मल सेक्शन, यहाँ पे आप अपने कोई भी नॉर्मल आइटम्स जो हैं यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप अपने से रिलेटेड जैसे कि स्टेशनरी का आइटम, टिफ़िन, कोई भी चीज़ें रख सकते हैं, बॉक्स रख सकते हैं। और इसको अगर मैं खोलूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक laptop का सेक्शन है। सो गाइज मेनली मैंने इसी के लिए मंगाया है। और यहाँ पे आप अपनी बुक्स वगैरह रख सकते हैं अगर आप कोई कॉलेज स्टूडेंट हैं, जैसे कि मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ तो यहाँ पे मैं बुक्स रख सकता हूँ और यहाँ पे मैं अपना laptop रख सकता हूँ। और laptop के सेक्शन को इन्होंने काफ़ी बढ़िया बनाया है। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं इन्होंने एक स्पॉन्ज यूज़ किया है और ये वाला जो सेक्शन है, ये चीज़ जो आप देख रहे हैं प्रोटेक्टिव है, ये भी स्पॉन्ज की बनी है, तो इसमें आप अपना laptop काफ़ी ईजिली अंदर तक रख सकते हैं। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं PUMA की एक ब्रांडिंग है। आ, मैं आपको एक laptop अपना रख के भी दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसके अंदर laptop आता है। तो गाइस ये है मेरे पास एक laptop फिफ्टीन इंच डिस्प्ले का PUMA एच पी का laptop है और मैं इसको इस बैग के अंदर आपको रख के दिखाता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं कि कितना ईजिली ये इसके अंदर आ चुका है और आप इसको ऐसे करके यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर आप देखिए तो ये चीज़ इसको यहाँ से प्रोटेक्ट करती है और पीछे की तरफ ये यहाँ पे थोड़ा स्पॉन्ज लगा हुआ है। और मैं अभी आपको थोड़ी सी बुक्स रख के भी दिखाता हूँ कि यहाँ पे काफ़ी स्पेस मिल जाता है। मैं इसके अंदर अगर अपनी बुक्स डालूँ तो आप देखिए यहाँ पे एक बुक आ गई, यहाँ पे एक और मोटी सी बुक मैंने डाली है, तो अभी भी काफ़ी स्पेस इसमें बचा हुआ है। यहाँ पे आप एक बुक और डाल सकते हैं। मैं आपको एक और बुक डाल के दिखाऊंगा, लेकिन इस बार मैं इसको आगे डाल के दिखाऊंगा ताकि आपको पता चले कि आगे कितनी स्पेस है। तो आगे भी आप एक बुक तो एक मोटी बुक तो डाल ही सकते हैं, ज़्यादा बड़ी बुक्स ना डालें क्योंकि आगे इतनी जगह नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ज़्यादा अंदर नहीं जाता है। तो ये जनरली छोटे छोटे सामानों को रखने के लिए है और इसको आप ऐसे बंद कर सकते हैं। चेन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और मैं आपको ये सब निकाल देता हूँ। और जैसा कि मैंने laptop रख दिया है तो चार्जर की बारी आती है, तो चार्जर को भी आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे जो सेक्शन मैंने बताया तो यहाँ पे आप अपने चार्जर को रख सकते हैं। जैसा कि मेरे पास एक चार्जर है तो ये है उसका अडाप्टर। तो गाइस इसको मैं ऐसे फोल्ड करके इसके अंदर ऐसे रख सकता हूँ और जो इसका दूसरा पार्ट है वायर, इसको भी मैं फोल्ड करके ऐसे यहाँ पे रख सकता हूँ। तो गाइस काफ़ी स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी स्पेस मिल गया। इसको मैं बंद कर देता हूँ तो ये यहाँ पे आप इसमें बंद कर सकते हैं और laptop भी है तो आप इसको कर सकते हैं। अब मैं इसको एक बार बंद करके दिखा देता हूँ पूरी तरीके से आपको कि ये काफ़ी बढ़िया बैग है। अभी भी ये फूला नहीं है पूरी तरीके से और ड्यूरेबल है, इसमें ज़्यादा इसके अंदर कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं आएंगे। तो मैं इसको निकाल देता हूँ। तो गाइस मैंने निकाल दिया और laptop को भी हम अपने बाहर निकाल लेते हैं। तो गाइस ये था इस बैग का रिव्यू जो मैंने आज FLIPKART से मंगाया है और होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ये बैग काफ़ी अच्छा है, आप इसको बिल्कुल परचेस कीजिए। लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। So guys hit the like button and subscribe my channel for more videos and thank you. जय हिंद।